हेलो दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं ये Realme 3i है, ठीक है। तो Realme 3i, Realme 3 जो भी है, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक ही जगह से होता है, दोनों में सेम ही कहानी है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फ़ोन को हम जैसे स्टार्ट किए तो रिकवरी मोड ऑटोमेटिकली आ गया, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं, ज़रा सा वेट करें आप, जैसे हम पावर ऑन करते हैं फ़ोन को तो इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें इसका सॉल्यूशन कैसे किया जाएगा उस सॉल्यूशन को करके इस video में दिखा दिखाए हैं। तो आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखें इस video को, तब जाके आपको समझ में आएगा कि इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे किया जाता है। तो आप जैसे कि आप देख सकते हैं अभी रिबूट भी किया हम फ़ोन को, लेकिन ये ऑटोमेटिकली रिकवरी वाला मोड जो है ऑटोमेटिकली आ रहा है, ठीक है। तो मेरे इस channel पे आप नए हैं तो ज़रूर से ज़रूर इस channel को subscribe करें, video अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दें। अब हम नॉर्मली क्या करते हैं, फ़ोन को हम बंद कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करके हम आपको दिखाने वाले हैं। पहले हम फ़ोन को हम खोल लेते हैं, सिम को यहाँ से इंसर्ट कर देते हैं। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन खुल चुका है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इसका जो स्क्रू है इसको नॉर्मली सब सारा का सारा स्क्रू को पहले खोल लेना है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये खुल चुका है। उसके बाद यहाँ पे मदरबोर्ड जो है उसको सबसे पहले यहाँ बोर्ड से जो मिडिल है इस फ्रेम से पहले उठा लेना है, ठीक है। जैसे देख सकते हैं यहाँ से उठ गया। उसके बाद फिर से बैटरी क्लिप को निकाल मतलब सेट कर देना। उसके बाद बोर्ड को फ्रेम से हटा देना, जैसे कि ये जो वॉल्यूम बटन वाला जो पत्ता में जहाँ अटैच होता है वहाँ से इसको हटा देना, ठीक है। उसके बाद इस तरह करके फ़ोन को हम स्टार्ट करके चेक करते हैं कि ये फ़ोन पूरा स्टार्ट होता है या रिकवरी मोड में फंसता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन स्टार्ट भी हो रहा है, दूसरी बात है रिकवरी वाला मोड जो है वो नहीं आ रहा, ठीक है। ध्यान रहे कि मदरबोर्ड को फ्रेम से हम निकालें तब ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो आगे क्या करना है, कैसे इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कहाँ से है और कैसे करना वो देखिए कहाँ से हम करके दिखाते हैं आपको।
जैसे आप मदरबोर्ड को मिडिल में आप बैठाते हैं, जैसे भी फ्रेम में बैठाते हैं, उसके बाद इस तरह का रिकवरी मोड वाला ऑप्शन आता है। तो अब ऐसे कंडीशन पे आपको क्या करना है वो देखिए इस video में। सबसे पहले क्या करना है कि इसमें जब अटैच होता है तब आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली पहले मदरबोर्ड को पूरा फिट कर लेना है, फ्रेम में पूरा बैठा लेना। उसके बाद क्या करना है, आपके पास या तो फिर आपके पास नया वॉल्यूम पत्ता आपके पास है अवेलेबल तो चेंज कर सकते हैं आप डायरेक्टली, ठीक है। और आपके पास नहीं है तो क्या करना है वो देखें आप, ये वॉल्यूम डाउन वाला बटन जो है, वॉल्यूम डाउन वाला, उसको क्या करना है, उसका जो बटन जो होता है उसको पहले वहाँ से रिमूव करना, हटा लेना है। इसी पत्ता में आप बना सकते हैं, इसी पत्ता को आप ठीक कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हम क्लीन कर रहे हैं, इसका जो अंदर का जो होता है वो बटन, उसको पहले यहाँ से निकाल लेना है आप। उसके बाद नॉर्मली इसको पहले पूरा क्लीन कर देना है, ठीक है। फिर हम फ़ोन को स्टार्ट करके हम देख लेते हैं कि ये प्रॉब्लम मेरा सॉल्व हो रहा है या नहीं। बटन को पूरे वहाँ से निकाल लेना है पूरे, और जैसे स्टार्ट, जैसे कि आप देख सकते हैं ये फ़ोन स्टार्ट हो रहा है, रिकवरी मोड में नहीं आ रहा है, तो आप ये समझ जाए या तो फिर वो आ, आ, सिर्फ सिंगल वो बटन को आप चेंज कर दें या तो फिर वो पत्ता चेंज कर दें, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। जैसे आप इसको स्क्रैच करके अच्छे से साफ़ करके भी लगा सकते हैं, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो बटन चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा और आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे इस तरह से related video आप देखने के लिए इस channel को आप subscribe कर लें। उसके बाद क्लीन करके वहाँ पे आप सेट कर दें, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा।